इस लेक्चर में हम सीखेंगे कि हम किस तरह से मालूम कर सकते हैं कि जो गिवन नंबर है वो Perfect Square है या नहीं। जैसे 393969, जैसे 6084, जैसे 383872। इनका सिंपल सा जो तरीका है वो क्या है कि हम इनकी prime factorization करते हैं, यानी प्राइम फैक्टर्स मालूम करते हैं, जो कि हम किस तरह करते हैं, 3 3 9 6 9। हम स्टार्ट करेंगे सबसे छोटे नंबर से, 2 से, ठीक है। सबसे पहले प्राइम नंबर से जो कि है 2। 2 से स्टार्ट करो तो 2 से ये डिविजिबल नहीं है चूंकि एक ऑड नंबर है, लिहाजा 2 को रिमूव करो, 3 से देख लो, 3 1 ज़ार 3, 3 3 ज़ार 9, 3 2 ज़ार 6 और 3 3 ज़ार 9, ठीक है। चलें, लिहाजा 3 से हो गया। अब दोबारा देखते हैं, 3 प्लस 2 5 और 5 प्लस 4 9, तो ये भी 3 से हो सकता है क्योंकि इसका सम 3 से डिविजिबल है। तो 3 4 ज़ार 12, यहाँ पे देख सकते हैं आप, 3 4 ज़ार 12, तो यहाँ से 1 कैरी जो कि 12 बनाता है, 3 4 ज़ार 12 और 3 1 ज़ार 3। आप यूं भी कर सकते हैं, अगर आपको इस तरह से समझ ना आए तो 1 3 2 3, 3 से करें, 3 4 ज़ार 12, ठीक है, 13 माइनस 12 1, 12 2 डाउन आ गया, 3 4 ज़ार 12 और उसके बाद 12 माइनस 12 0 और 3 डाउन आ गया जो रह गया था, 3 1 ज़ार 3, तो 441। इसी तरह से आप दोबारा से इसको 3 के साथ करें, ठीक है, 3 1 ज़ार 3, 3 4 ज़ार 12, 3 7 ज़ार, 3 7 ज़ार, ट्वेंटी वन, 147। इसी तरह से 3 के साथ दोबारा किया जा सकता है, 3 4 ज़ार 12, 3 9 ज़ार 27 और 7 के साथ 7 7 ज़ार 49 और 7 1 ज़ार 7। अब अपने पेयर बनाने हैं, मतलब 3 का स्क्वायर, आप 3 3 ज़ार 9, ये, ये 3 का स्क्वायर हो गया, फिर 3 3 ज़ार 9, ये 3 का स्क्वायर हो गया, 7 7 ज़ार 9, 7 7 ज़ार 49, तो 49 7 का, I mean, uh, square root की बात कर रहा था, 3 टाइम 3 9, तो 9 3 का स्क्वायर। यानी आप यूं देखें, सिंपल आप लिख लें इन सबको, 3 multiply by 3 multiply by 3 multiply by 3 multiply by 7 multiply by 7। अगर आप इनके पेयर्स बना सकते हैं, 3 3 के साथ पेयर, ठीक है, ये भी एक पेयर बन गया और ये एक पेयर बन गया, तो ये सब पेयर में, यानी 3 जो है इसको भी पेयर में लिखा जा सकता है, इसको भी पेयर में लिखा जा सकता है, यानी और इसको भी हम यूं लिख सकते हैं। तो लिहाजा अगर इसमें कोई भी ऐसा नहीं है जो अनपेयर्ड हो, तो लिहाजा ये एक क्या है, Perfect Square है, ये एक Perfect Square है। और 3 7 ज़ार 21 और 21 3 ज़ार सिक्सटी थ्री, तो 63 का ये स्क्वायर है, यानी 3969 स्क्वायर रूट है। अगर इसका स्क्वायर रूट लिया जाए तो जवाब आएगा 63, अगर 63 का स्क्वायर किया जाए तो जवाब आएगा 3969। कैलकुलेटर पे हम वेरीफाई कर सकते हैं, आप देख सकते हैं 63 का अगर आप मल्टीप्लाई करा दें चलें 63 के साथ तो जवाब आ जाएगा 3969। तो इस तरह से हम टेस्ट कर सकते हैं। अगर मैं ये नंबर ले लूं, ये आपके लिए, ये आप इसको टेस्ट करेंगे खुद कि क्या ये Perfect Square है या नहीं है। मैं इसको ट्राई करता हूँ, ठीक है, 3872, 3872, इवन नंबर है, 2 से स्टार्ट करें डिवाइड करना, ठीक है, 2 से डिवाइड करेंगे तो ये आपके पास आएगा 191936। किस तरह से आप यूं डिवाइड कर सकते हैं, ठीक है, 2 आउटसाइड, 3 8 7, 2 इनसाइड, 2 1 ज़र 2, 3 में से 2 गए 1, 8 डाउन, 3 9 ज़र 18, 0 हो गया, 7 डाउन, 3 2 ज़र 6, सॉरी 2 3 ज़र 6, 7 माइनस 6 1, 2 भी डाउन, 3 6 ज़र 12, तो 1936, ठीक है। इसी तरह से अब, अ, 1936, इसी तरह से आप 2 से दोबारा करें इसको, क्योंकि अभी भी डिविजिबल है। मैंने अब ये मैं तेज़ी से करता जाऊंगा, 968 टाइम्स होता है, फिर 2 से कर लें, चूँकि हम यहाँ पे डिवीजन नहीं पढ़ रहे तो लिहाजा हम इसको जल्दी जल्दी से फैक्टर्स बना लेते हैं। 484, फिर 2 से करो तो 242, 242, और फिर, अ, 2 से करो तो ये बनता है 1 2 1, 121, और उसके बाद 11 टाइम्स 11, 121 और 11 1 टाइम। जब तक 1 नहीं आएगा तब तक हम करते रहेंगे। अब इसके फैक्टर्स देख लें, अगर 2 टाइम्स 2, मैं इसके फैक्टर्स लिख लूँ तो हम उन फैक्टर्स को देख के ही बता सकते हैं, ठीक है। हम उसके पेयर बना के चेक करते हैं कि क्या ऐसा है। चलें जी, आ, 2 times 2 times 2 times 2 times 2 times 11 times 11, तो इसके पेयर बनाएं, एक पेयर ये बनता है, एक पेयर ये बनता है, और ये 2 बच गया, ये एक पेयर ये बनता है। अब ये 2 जो है ऐसा है जो अनपेयर्ड है। अगर एक भी नंबर, एक भी डिजिट ऐसा आ जाए जो अनपेयर्ड हो, यानी पेयर में ना बनाया जा सकता हो, तो वो नंबर कहलाएगा not a Perfect Square. तो ये क्या है, not a Perfect Square. तो इस तरह से हम नंबर को टेस्ट कर सकते हैं कि कोई नंबर Perfect Square है या नहीं।